नमस्ते विद्यार्थियों, Dr.kirti की Hindi ki Duniya में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए vigyapanlekhan इसके अंतर्गत एक टॉपिक लेकर आई हूँ, जो है jal k apvyay की रोकथाम। अपव्यय यानी फिजूल खर्ची, है ना। तो जल का जो फिजूल खर्ची करते हैं, यानी जल जो है व्यर्थ में जाता है, उसकी रोकथाम संबंधी चित्रकला प्रदर्शनी का आकर्षक विज्ञापन तैयार करो। अब यहाँ पर हमको जैसे साधारण विज्ञापन लिखने के लिए दिए जाते हैं कि ये ये टॉपिक दे दिया, इसके ऊपर vigyapanlekhan करो, लेकिन इस टॉपिक में आपको स्पेशली बताया है कि चित्रकला प्रदर्शनी इससे संबंधित, किससे संबंधित, jal k apvyay की रोकथाम से संबंधित, यानी कैसे हम चित्र बना के उस चीज़ को चित्रकला प्रदर्शनी में दिखाएंगे। यानी लोग जब उस चित्रकला प्रदर्शनी में आएंगे तो वहाँ कौन से चित्र उनको देखने को मिलेंगे, jal k apvyay को रोकने वाले, है ना। यानी पानी जो है वो नल में से गिर रहा है, कहीं बह रहा है फालतू में, नल चालू है, या कोई हाथ धो रहा है और जो नल चालू है वगैरह, इस तरीके से जो भी अपव्यय दिखाने वाले जितने भी चित्र हैं उन चित्रों के माध्यम से और जल का महत्व इस दुनिया को बताना है, उसके उन चित्रों के माध्यम से हमें जल की कैसे रोकथाम की जाए अपव्यय होने से, वह यहाँ पर बताना है। तो विद्यार्थियों, इसमें कोई एक चित्र तो ज़रूर आपको बताना ही पड़ेगा बना के, है ना। तो एक चित्र बनाने की जो है प्रैक्टिस कर लीजिएगा, जिससे कि आपको जो है कभी बाय चांस ये वाला टॉपिक आ जाता है vigyapanlekhan के अंतर्गत, तो आप उसको खूब अच्छे से कर सकें। अभी vigyapanlekhan शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि मेरे इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और हो सके तो अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर भी ज़रूर से कीजिए, क्योंकि मिल बांट कर पढ़ने से ज्ञान बढ़ता है, कभी भी कम नहीं होता। इस बात को हमेशा ध्यान में रखिए। विद्यार्थियों, सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर लिखिएगा, बेल आइकॉन के बटन को ज़रूर से दबाइएगा, जिससे कि मेरा आने वाला वीडियो सबसे पहले आपको उसकी जानकारी प्राप्त हो जाए। आइए vigyapanlekhan कैसे किया जा सकता है वह हम देखते हैं। अब यहाँ पे जो मैंने vigyapanlekhan किया है वो इस तरीके से किया हुआ है। अब आप यहाँ पे देखेंगे कि इस vigyapanlekhan के लिए मैंने सबसे पहले जो है लोगों से प्रश्न किए हैं। ये पूरा vigyapanlekhan आप देख रहे हैं ना इस तरीके से। तो मैंने ये चित्र भी बनाए हैं दो, और जो है इस तरीके से यहाँ पर आपको एग्ज़ाम में क्या है, पेन ही यूज़ करना है। पेन से ही आपको चित्र भी बनाना है और पेन से ही आपको लिखना भी है, आउटलाइन भी बनाना है, सब कुछ आपको पेन से करना है। तो मैंने यहाँ पर जो लिखा है कि सामने वाला कैसे आकर्षित हो, तो क्या आपके घर में जल का अपव्यय हो रहा है?
क्या आप जल के अपव्यय को रोकना चाहते हैं? प्रश्नवाचक चिन्ह हमने दोनों जगह लगाए हैं। तीसरा हमने पूछा है, जल का अपव्यय कैसे रुके, जानना चाहते हैं? यानी कि आप जानना चाहोगे कि जल का अपव्यय जो है कैसे रुके? तो आइए चित्रकला प्रदर्शनी में। अब आइए चित्रकला प्रदर्शनी में ये हमने बड़े बड़े अक्षरों में लिखा है क्योंकि यही जो है ध्यान आकर्षित करेगा। और साथ में नीचे लिखा है चित्रों के माध्यम से जानिए जल के अपव्यय को रोकने के कई तरीके, क्योंकि इस प्रदर्शनी में, चित्रकला प्रदर्शनी में जल के अपव्यय को किस तरीके से रोका जा सकता है इसके कई चित्र वहाँ लगे हुए होंगे और इसीलिए हमने लिखा है यहाँ कई तरीके हैं ना। अब हमने यहाँ पर बीच में और लिख दिया है, बीचों बीच बिल्कुल निःशुल्क, यानी कि आइए और निःशुल्क जानकारी जो है उसको प्राप्त कीजिए। आप लिख सकते हैं आइए और निःशुल्क जानकारी प्राप्त कीजिए, प्रवेश भी निःशुल्क है, ये भी कर सकते हैं। अब हमें बताना है कि कहाँ है ये चित्रकला प्रदर्शनी, तो स्थान है वल्लभ भाई पटेल हॉल, लुधियाना, पंजाब, 10 सितंबर से 20 सितंबर। और हमें समय भी तो देना होगा, ये 10 दिनों तक हम लोगों को बताने वाले जल के अपव्यय को कैसा रोका जाए। हमने यहाँ समय रखा है सुबह 11 बजे से लेकर शाम के 5 बजे तक, ठीक है। हमने यहाँ पे दो चित्र बनाए हैं। पहले चित्र में हम बताना चाह रहे हैं कि जल का अपव्यय जब होता है तो बूंदों के अंदर पानी की बूंदें जो नल में से टपक रही है वो बूंदें भी बड़ी उदास है क्योंकि उनको यूज़ नहीं किया जा रहा है, बल्कि वो फालतू बह रहा है पानी। दूसरे चित्र में हमने बताया है कि जो नीचे गिरने वाली बूंदें हैं उसके ऊपर हमने क्रॉस लगा के बता दिया है कि इस नल में से बूंदें नहीं गिर रही है, यानी पानी जो है व्यर्थ में बह नहीं रहा है। इसलिए जो एक बूंद अंदर आपको नल के अंदर दिख रही है वो बड़ी खुश है क्योंकि जल जो है फालतू नहीं बह रहा है या फालतू नहीं जा रहा है। तो इस तरीके से आपको जो है अपना विज्ञापन लेखन करना है। और विद्यार्थियों, ये यहाँ पर एक ही आपको एक ही स्लाइड में दिख जाए तो इस तरीके से मैंने उसको छोटा करके आपके पास में आप इसको देख सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपने विज्ञापन लेखन को तैयार ज़रूर से कीजिएगा। और आपको कैसा लगा ये विज्ञापन लेखन मुझे बताइएगा ज़रूर। कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलती हूँ आपसे अगले किसी अच्छे से वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्ते।